हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत करते हैं हम आपका अपने gp academy YouTube channel में। तो हमने पढ़ लिया लेंस किसे कहते हैं, लेंस कितने प्रकार के होते हैं, ये सब तो हमने पिछली वीडियो में पढ़ लिया कि लेंस किसे कहते हैं, लेंस कितने प्रकार के होते हैं, इनकी पहचानने की क्या प्रक्रिया होती है। तो आज हम जानेंगे कि लेंसों के द्वारा प्रतिबिंब बनना। अब लेंस तो जान लिया, अब लेकिन लेंसों के द्वारा प्रतिबिंब कैसे बनता है अब हम इन्हें जानेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को आप लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हम किरण आरेख के उपयोग द्वारा लेंसों से प्रतिबिंब बनने को निरूपित कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, किरण आरेख का उपयोग करेंगे और उसके द्वारा क्या करेंगे, लेंसों का प्रतिबिंब बनाएंगे। तो चलिए हम बारी बारी से एक एक लेंसों की प्रतिबिंब कैसे बनती है उसे जान लेते हैं। अब हम जानेंगे उत्तल लेंस द्वारा प्रतिबिंब का बनना। उत्तल लेंस के द्वारा प्रतिबिंब कैसे बनता है, किन स्थितियों में बनता है, उन्हें हम जानेंगे। ठीक, पहली स्थिति की बात हम करते हैं। पहली स्थिति क्या है, जब वस्तु अनंत पर हो। कहां पर हो जब वस्तु, जब वस्तु हम लेंस से कहां पर रखें, अनंत पर रखें। तो जैसे देखिए हमारा अनंत हो गया, जब वस्तु हम अनंत पर से लेके आए तब वस्तु का प्रतिबिंब कैसा बनता है हम जानेंगे। तो यहाँ पर लिखा जब वस्तु अनंत पर हो। आपको यही, यही मेन टॉपिक है, इन्हें ध्यान में रखना है कि वस्तु कब और कहाँ कैसे बन रहा है। तो पहले स्टेप में हमें क्या करना है, जब वस्तु अनंत पर हो, पहला ये ध्यान रखना है कि जब वस्तु अनंत पर हो तब कैसा प्रतिबिंब बनता है। इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब लेंस के दूसरे फोकस एफ टू पर अत्यधिक छोटा, वास्तविक तथा उल्टा बनता है। तो आपको हम लेंस की मदद से दिखाते हैं। जब वस्तु यहां से चली, जब वस्तु अनंत से चला तो लेंस पे टकराया, लेंस पे टकराने के बाद लेंस के दूसरी तरफ, लेंस के दूसरी तरफ फो-, फोकस एफ टू पर सब प्रतिबिंब आकर के बन गया। ठीक, ये तो हो गई पहली स्थिति। पहली स्थिति में क्या था, वस्तु जब अनंत पे है तो इस साइड कहाँ पे बना, फोकस पे बना। ठीक है, अब दूसरी स्थिति देख लेते हैं। दूसरी स्थिति क्या है, जब वस्तु अनंत एवं वक्रता केंद्र के बीच में हो। अब क्या होता है यहाँ पर, जैसे जैसे हम लेंस में आगे बढ़ते हैं तो पहले क्या कहाँ था, पहले हमारा वस्तु कहाँ पर था, अनंत पर था। तो अब कहाँ पर बना, अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में, यानी कि टू एफ वन, कहीं कहीं आपको टू एफ वन भी देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो जब वस्तु अनंत एवं वक्रता केंद्र के बीच में हो तो इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा। ठीक है, देखते हैं। इस वस-, इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब लेंस के दूसरी तरफ फोकस एफ टू तथा वक्रता केंद्र सी टू पर छोटा, वास्तविक तथा उल्टा बनता है।
ठीक है, तो इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब जो हमारा है, कहाँ पर पहले वस्तु हम रखे थे, अनंत और वक्रता केंद्र यानी कि टू एफ वन, या इसे हम वक्रता केंद्र भी मान लेते हैं, तो उसके बीच में था। तो जब हमारा वस्तु अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में था तब हमारा प्रतिबिंब कहाँ पर बना, फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में। तो देखिए अब फोकस यहाँ पर है, दूसरी तरफ बना है फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में, अनंत और फोकस के बीच में था, तब वस्तु हमारा फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में बना। बस आपको इतना स्टेप ध्यान में रखना है कि जब हम वस्तु कहाँ ला रहे हैं और कहाँ प्रतिबिंब बन रहा है। ठीक है, तो जब वस्तु अनंत एवं वक्रता केंद्र के बीच में हो तो इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब ऐसा बनता है। ठीक है, अब तीसरे चलते हैं। उत्तल लेंस के द्वारा कुल छह स्थितियां बनती हैं, जिनमें से ये क्या हमारा तीसरा स्थिति है। हम तीसरी स्थिति को जान लेते हैं। जब वस्तु वक्रता केंद्र पर हो, अभी वस्तु हमारा कहाँ था, अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में था, तो अब हमारा वस्तु कहाँ पर आ गया, आधा घसक के आ गया हमारा फोकस पे। ठीक है, तो अब फोकस पे आ गया, देखते हैं हमारा वस्तु कहाँ पर, हमारा प्रतिबिंब कहाँ पर बनता है। इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब लेंस के दूसरी तरफ वक्रता केंद्र पर समान साइज का वास्तविक तथा उल्टा बनता है। समान साइज का मतलब जितना हमने यहाँ पर वस्तु रखा था उतना हमें यहाँ पर भी प्रतिबिंब मिल रहा है। ठीक है, अब चौथे पे चलते हैं। अब चौथे नंबर पे क्या है, जब वस्तु वक्रता केंद्र या फोकस के बीच में हो। अभी हमने कहां पर वस्तु देखा था, जब वक्रता केंद्र पर था, लेकिन अब वस्तु कहां पर घसक के आ गई, वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में आ गई है। तब देखते हैं वस्तु का प्रतिबिंब कैसा बनता है। इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब लेंस के दूसरी तरफ वक्रता केंद्र एवं अनंत के बीच में वास्तविक उल्टा तथा वस्तु से बड़ा बनता है। अब तो यहाँ पर क्या हो रहा है, वस्तु वास्तविक तो बन रहा है, उल्टा तथा वस्तु से बड़ा बन रहा है इस स्थिति में। अब स्थिति में ये हो रहा है कि वास्तविक उल्टा तथा वस्तु से बड़ा बन रहा है। ठीक है, देख लेते हैं। तो अब हमारा वस्तु कहाँ पर आ गया है, वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में आ गया हमारा वस्तु। अब इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पर बन रहा है, वक्रता केंद्र और अनंत के बीच में बन रहा है। जैसे जैसे प्रतिबिंब इधर, जैसे जैसे वस्तु इधर घसकती जाएगी, हमारी प्रतिबिंब वैसे वैसे इधर घसकती जाएगी। ठीक, बस इतनी बात को आपको ध्यान में रखना है। जब हमारा वस्तु एक कदम इधर घसका तो इधर से भी हमारा प्रतिबिंब एक कदम इधर घसका। ठीक, बस आपको इतना ध्यान में रखना है कि हमारा वस्तु कब कहाँ कैसे जा रहा है। तो जैसे यहाँ पर था, जब वस्तु वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में हो, तो जब हमारा वस्तु वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में है तो इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब हमारा कहाँ बना, वक्रता केंद्र और अनंत के बीच में बना। ठीक, बस इतनी बातों का आपको ध्यान में रखना है और ये सब छह के छह स्थिति को आप आसानी से बना सकते हो। अब चलते हैं हम पांचवें स्थिति पर। तो पांचवें स्थिति में क्या है, तो जब वस्तु मुख्य फोकस पर हो, तो अब हमारा वस्तु कहाँ पर घसक के आ गया, पहले कहाँ था हमारा वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में था, लेकिन अब वस्तु हमारा घसक के कहाँ पर आ गया, फोकस, मुख्य फोकस पर आ गया है। ठीक है, तो अब मुख्य फोकस पे जब हमारा वस्तु आ गया तो इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है और कैसे बनता है, देख लेते हैं। इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब लेंस के दूसरी तरफ अनंत पर वास्तविक उल्टा तथा वस्तु से अत्यधिक बड़ा बनता है। ठीक, इस स्थिति में क्या हो रहा है, वस्तु का प्रतिबिंब अनंत पर बन रहा है उल्टा तथा वस्तु वस्तु से अत्यधिक बड़ा बन रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जब हमारा प्रतिबिंब रखा गया मुख्य फोकस पर, तब इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब अनंत पर बन रहा है, कहीं कहीं कटी नहीं रहा। जो वस्तु हमारा जो प्रतिबिंब ये सीधा जाकर के अब अनंत पर बनेगा, इधर बीच में कहीं नहीं बनेगा। ठीक, अब छठवें नंबर, अब ये छठवां और लास्ट लास्ट स्थिति है। अब इस स्थिति में क्या होता है हम देख लेते हैं। जब वस्तु मुख्य फोकस एवं प्रकाश की केंद्र पर हो, ये लास्ट है। अब इसे हम देख लेते हैं, जब वस्तु मुख्य फोकस एवं प्रकाश के केंद्र पर हो तो लेंस की स्थिति क्या होगी और वस्तु कैसा बनेगा। ठीक है, देखते हैं। इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब लेंस के इसी ओर आभासी सीधा तथा वस्तु से बड़ा बनता है। अब जब वस्तु कहाँ पर है, वस्तु के मुख्य फोकस, जब वस्तु मुख्य फोकस और प्रकाशित केंद्र पर हो तो इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, लेंस के इसी ओर वस्तु से बड़ा आभासी सीधा बन रहा है। ठीक, तो जब वस्तु कहाँ पर है हमारा, फोकस और प्रकाश की केंद्र के बीच में हो, तब इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, लेंस के इसी ओर आभासी सीधा तथा वस्तु से बड़ा बन रहा है। ये तो था हमारा उत्तल लेंस। उत्तल लेंस के द्वारा प्रतिबिंब कैसे बनते हैं, तो हमने आपको बता दिया कि उत्तल लेंस के प्रतिबिंब, उत्तल लेंस के द्वारा प्रतिबिंब छह स्थिति से बनती है और छह के छह स्थिति हमने आपको बता दी। अब चलते हैं हम अवतल लेंस। अब हम जानेंगे अवतल लेंस के द्वारा प्रतिबिंब कैसे बनता है। अवतल लेंस के द्वारा प्रतिबिंब केवल दो ही स्थिति में बनती है, वो दोनों स्थिति हम आपको बता देते हैं। ठीक है, चलते हैं पहले स्थिति पर। अब पहली स्थिति क्या है हमारी, जब वस्तु अनंत पर हो। जब वस्तु कहाँ पर हो, अनंत पर हो। देख लेते हैं भाई, जब वस्तु अनंत पर हो तो स्थिति में क्या होता है। इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब लेंस के इसी ओर फोकस एफ वन पर आभासी सीधा तथा वस्तु से अत्यधिक छोटा बनता है। ठीक है, अब हम देख लेते हैं, अब हम देख लेते हैं फिगर में क्या दिखाया गया है कि जब वस्तु हमारा कहाँ पर हो, अनंत पर हो। जब वस्तु कहाँ पर हमारा अनंत पर हो, ये अनंत हो गया हमारा। जब वस्तु अनंत पर हो तो इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब लेंस के इसी ओर फोकस पर आभासी सीधा तथा वस्तु से अत्यधिक छोटा बनता है। आभासी का मतलब होता है जब जिसे हम आभास केवल कर सकते हैं, जिसे हम महसूस कर सकते हैं कि प्रतिबिंब बन रहा है लेकिन प्रतिबिंब बनता नहीं है। जैसे कि हम बादल को देखते हैं कि लगता है कि बादल कहीं यहाँ से यहाँ तक जाकर के पैक है, लेकिन बादल कहीं से पैक नहीं होता। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमें आभास हो रहा है। ठीक है, कि हमें आभास में ये लग रहा है कि ये जो बादल है ये डब्बे की तरह बंद है। ठीक है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। ठीक है, तो इस स्थिति में देखिए ये फोकस है, यहाँ पर ये प्रतिबिंब बन रहा, बनता हुआ प्रतीत हो रहा है। ठीक है, अब हम दूसरे के स्थिति पर, दूसरा स्थिति क्या है, जब वस्तु अनंत तथा प्रकाश की केंद्र के बीच में हो। जब वस्तु कहां पर हो, अनंत तथा प्रकाश की केंद्र के बीच में हो, यहां से यहां तक के बीच में कहीं भी वस्तु हो, उस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब कैसा बनता है हम देख लेते हैं।
इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब लेंस के इसी ओर फोकस F1 तथा प्रकाश की केंद्र के बीच में आभासी सीधा तथा वस्तु से छोटा बनता है। तो जब वस्तु हमारा कहां पर हो, अनंत केंद्र के बीच में हो, तब इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब फोकस और प्रकाश की केंद्र के बीच में आभासी सीधा तथा वस्तु से छोटा बनता है। ठीक, आभासी का मतलब केवल हमें आभास होता है कि यहाँ पर वस्तु का प्रतिबिंब बन रहा है। ठीक है, तो ये हो गया लेंसों के द्वारा प्रतिबिंब कैसे बनता है। ठीक, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर कर दी है। तो आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।